भारत यों आस्ट्रेलिया के मद्ध चौथा टेस्ट मैच ड्रा होने के बावजूद भारत वोर्ड टेस्ट चैंपियंशिप के फाइनल में पहुँच गया दरसल क्राइट चर्च में खेले गए पहले टेस्ट में न्यूजिलेंड ने स्रिलंका को दो विकट से हरा दिया जिसके नतीजे के साथ भारत अवोर्ड टेस्ट चैंपियंशिप के फाइनल में पहुँच गया हाला कि भारत और आश्ट्रेलिया के मद्ध होने वाले चार टेस्ट मैचों का सिरीच भारत दो एक से जीच चुका है तरसा चौथा टेस्ट मैच डा रहा आए जानते हैं या किस प्रकार हुआ स्रिलंका को वर्ड टेस्ट चैंपियंशिप में जगा बनाने के लिए न्यूजिलेंड को दो जीरो से मात देना चरूरी था जबकि क्राइट चेर्च में पहला टेस्ट मैच हारते ही उसका या सपना तूट गया अब 7 जून 2030 को लंदन के ओवल मैधान पर भारत और आस्ट्रेलिया के मद्ध वर्ड टेस्ट चैंपियंशिप का महा मुकाबला खेला जाएगा भारत और आस्ट्रेलिया के मद्ध होने वाले चोटेस टेस्ट की सबसे खास बाती है रहें कि बिराट कॉली ने तीन साल बाद एक सांदार पारी 186 रन के रूप में खेली तता वो तोरे सतक से चूक गए तता सुमन किल ने 128 रन बना कर जता दिया कि वो भविसी के चुनोती के लिए तयार है फिलाल एक बार फिर भारती टीम को वर्ड टेस्ट चैंपियंशिप के फाइनल में पहुँचने के लिए हारतिक पथाई यह भारती खिलाडी में कड़े मेहनत का नतीजा है